आप सभी को संदर उनिमा की बहुत बहुत बढ़ाई हो बाबा विश्वनात की कृपा आप पर सदा बनी रहे आ गया उनिमा की रात्री बड़े से बड़ी बिमारियां बड़े से बड़े रोग बड़े से बड़े बड़े कश्ट इस उनिमा की रात्री को छूट जा दमे की पुर्णिमा की रात्री को पीपल के पत्ते पाच लेकर उसके उपर खीर डालकर रात्री को खा लेने से महाराथ दबे की बिमारी, स्वास की बिमारी रुख जाती है वो बिमारी बढ़ती नहीं है, उससे कश्ट नहीं होता है। जिन बच्चों के नेतर कमजोर होते हैं, रोशनी कमजोर होती है। जिस व्यक्ति के शरीर में गाट पड़ जाती हो, शरीर खाला पड़ जाता हो, चट्टे पड़ जाते हो, या दात खाल खुजली हो जाता हो, उसके लिए विश्पुर्णिमा की रात्री को बारा वजे, माराज भगवान चंदर देव के लिए 21 दिये जलाई जाते हैं, उस 21 दिये की कालोच एक ठाली में घटी करी जाती है, काजल, कालोच को खटी करकर, शरीर में गाए के गी के साथ में, Been, जहाँ जहाँ जगा पर चट्ते हैं, गाट हैं, वहाँ लगाया जाता है उसको, पाच या साथ दिन लगाई है उसके बाद में रोज प्रती दिन लगाने के आदे घंटे वा दिस्नान कर लीजिए आराम लगना प्राराम हो जाता है शिव का समरं करो पुर्णिमा के दिन चावल का एक आखा दाना आखा दाना जानते हो पूरा घंडी चावल नहीं कितना चावल एक दाना चावल शंकर भगवान के श्विलिंग पर समर्पित करिए एक बिलपत्र जिसका डंडी का मुख अपनी ओर हो जहां से चावल चड़ाया है उस चावल के उपर अपनी कामना करकर रख दीजिए और चंद्रमोली भगवान का समर्ण करिए कौन से भगवान है शंकर भगवान का सर्वस्रिष्ट सुन्दर नाम है चंद्रमोली चंद्रमोली भगवान का समर्ण करिए अपनी कामना करकर बेल परत्र समर्पित करकर शिवजी पर एक लोटा पानी एक जल पत्र समर्पित करो अलस से जल चड़ा दीजिए नैरों में वो जल लगाकर अपनी कामना करकर वापिस घर कुआई है अगली कुर्णिमा आएगी जो कामना करी है मेरा चंद्रमोली भोले नात उसे पूनक कर के दिरा आज कुर्णिमा की रातरी से लेकर कार्थिक पूनिमा की रातरी के बीच में जो दामोदर भगवान का, कृष्ण का, शिव का मंगल आनंद करेगा, अभिशेक करेगा, पूजन करेगा, इस्मर्ण करेगा, उसके सारे दुख दरिद्र दूर हो जाएगा दात्री को आप बड़े प्रेम से खीर बनाओ, चंदर देव की साक्षी में रखो, भोग लगाओ भगवान श्रीहरी को, बन सके अगर लच्छमी की कमी है, लच्छमी नहीं आ रही है, व्यपार महीं चल रहा है, तकली बहुत ज़्यादा है, घर में कश्टे है, करजा ज़्य अधा है, तो एक तामबे के कलश के उपर, तामबे के कलश में पानी भरना, कटोरी रखना, उस पे लच्छमी जी की मूर्ती रखना, लच्छमी जी की मूर्ती नहीं हो, तो चांदी का सिख्का रखना, उसके सम्मुक हमें, आप 31 दीपक घी के लंगी बाती के जला देना, एक एक कमल गटा, उस 31 दीए के अंदर डाल देना, और लच्छमी जी का पूजन करना, लच्छमी जी का इस्वर्ण करना, खीर का भोग लगाना, पान के पत्ते पर खीर रखना, पांच पत्ते पर खीर का भोग लगाना, और माता लच्छमी से बिंती करना, सुबहरे चार तक वो रखे रहें देना, सुभा चार बजे उठाना, लच्मी को वापित तीजोरी में या सिक्का हो तो उसको अलमारी में रख देना, जो खीर मनी है उपरशाद के रूप में, सुभा आड बजे, दस बजे, नो बजे, जब खाना हो फ्रेम से पाना, माता जो दिये लगाए जो धंडे हो गए होंगे, उनको रखे रहें देना, बाद में काम आते रहेंगे, या दिये भी सर्जन करना हो, तो आपकी मर्जी है, पर वो मट्टी के दिये लगेंगे, आटे के दिये नहीं लगेंगे, मट्टी के दीप लगाना है, आपको 31, घी के दिये लगाना है, छे वजे के बीच में एक लोटा पानी उसमें पाच बेल पत्र रखकर एक कमल गट्टा डालकर भगवान चंदरेश्वर महादेव के नाम से भगवान शंकर को चड़ा दीजिए आपकी जो कामना हो वो कामना करकर चड़ा बिंती करें चंदरेश्वर महादेव को और निवेदन करें कि अमारे ये कारिस्ट अफल हो केवल पूर्णिमा के दिन चड़ाई है कार्तिक पूर्णिमा तक क्या फल मिलता है हमको जरूर वर कर्णिमा की रातरी को और कार्तिक पूर्णिमा की रातरी को गर्वबती नारी अपनी नाभी पर यदि चंदर की द्रश्टी पढ़वा लेती है तो बच्चा विकलांग विदा नहीं होता है घर्व से जो बालक होगा सरेश्टों का विद्वान होगा चतूर होगा पढ़ने में होश्यार होगा क्योंकि ये चंदर की किर्णे जब समूत्र में उच्छाल ला सकती है तो आपके जीवन में भी तरक्की ला सकती है उच्छाल ला सकती है अगर आप शंकर बगवान को एट लोटा पानी अगर शिव को समर्पित कर रहे हो सुईत पुष्प को रख कर शंकर जी के उपर सफिर उल को चड़ा कर अगर लोटा जलवी एक ने पातर जलवी शंकर को समर्पित कर लेो तो यह लजमी के लिए निरी निर्वाण लोटा आप आप लोटा जलवी है अधे भार्वतफी जी नहें लजमीजी को देखा और स्वरस्थी को देखा तो पूछा कि बात क्या है, क्या हो गया इसा क्या हुआ क्या है इसा जो तुम दोनों आज मेरे पास में आई क्या हुआ पारवती जी कुछ बोल दी शिव जी कार्यान मातासर सुद्धी की और लच्मी की और गया और बगवान निसंकर जान गए कि आज बगवान नरेन ने लच्वी जी को अपूर्ण कहा है अब देखे माता परवती क्या कर सकते है इसको पूर्ण बनाने के लिए करेगी क्या क्या हुआ माता सरसती जी बोली लच्वी को अपूर्ण कर दिया अपूर्ण कर दिया हाँ तो क्या सोचना उसके लिए इसको मैं भी वोर्ण बनना देती हूँ